नमस्कार, HCN News में आपका स्वागत है और मैं हूं आपके साथ निशा कश्यप। देश भर में महामारी की परेशानी से घिरे रहने के बाद भी कोई ना कोई दुख उभरता नजर आ रहा है। फिल्म इंडस्ट्री को लगातार दूसरे दिन भी एक बहुत बड़ा झटका लगा है। बीते दिन 29 अप्रैल 2020 को फिल्मी दुनिया ने इरफान खान को खो दिया था। अभी देश इसके गम से उभरा भी नहीं था। दिग्गज अभिनेता ऋषि कपूर के निधन की खबर ने सभी को शोक विभोर कर दिया है। फिल्म जगत के इस सदाबहार अभिनेता ने गुरुवार को मुंबई के अस्पताल में आखिरी सांस ली और सभी को अलविदा कह गए। गौरतलब है कि बुधवार को उनकी तबीयत में अचानक से खराबी के कारण उन्हें अस्पताल में दाखिल किया गया था। उन्हें सांस लेने में काफी तकलीफ भी हो रही थी। इस बात की जानकारी उनके बड़े भाई रणधीर कपूर ने दी। दरअसल वह कैंसर के मरीज थे। 2018 में उन्हें कैंसर का पता चला था, जिसके बाद उनका इलाज एक साल के लिए अमेरिका में कराया गया। बावजूद इसके किसे पता था कि ऋषि कपूर के सांसों की डोरी अब थमने वाली है। आज पूरा भारत शोक में डूबा हुआ है। बॉलीवुड को एक भयंकर झटका का सामना करना पड़ा है। फैंस के चहेते ऋषि अब हमारे बीच नहीं रहे। ऋषि कपूर ने अपने कई इंटरव्यूज में नीतू कपूर को धन्यवाद किया है और बताया है कि नीतू कपूर ने हर मोड़ पर उनका साथ देकर एक सच्चे साथी का फर्ज बखूबी निभाया है। देश भर के अलग अलग क्षेत्रों के सितारे, खिलाड़ी, राजनेता और उनके फैंस ने सोशल मीडिया के जरिए पोस्ट के माध्यम से उन्हें श्रद्धांजलि दी और अपना शोक व्यक्त करते हुए परिवारजन और फैंस के प्रति संवेदना भी जताई है। मेरा नाम जोकर फिल्म में बाल किरदार के रूप में अभिनय से अपने फिल्मी दुनिया की शुरुआत करने वाले ऋषि कपूर ने अपने जीवन में पर्दे पर कई किरदार को अपने जिंदा दिली अभिनय से जीवंत बना दिया था। ऋषि कपूर आखिरी बार 2019 में रिलीज हुई फिल्म द बॉडी में नजर आए थे, जिसके बाद उनके फिल्मी दुनिया का सफर खत्म हो गया। एक्टिंग के अलावा बतौर डायरेक्टर भी उन्होंने अपनी किस्मत को आजमाया था और कई फिल्मों को निर्देशित भी किया था। ऋषि कपूर को अपने जीवन में पहला अवार्ड मेरा नाम जोकर फिल्म में बाल किरदार के लिए दिया गया था। उन्हें 2018 में लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से भी नवाजा गया था और भी कई अवार्ड से सम्मानित हो चुके थे ऋषि कपूर। देश और दुनिया की तमाम अपडेट से जुड़े रहने के लिए बने रहे हमारे साथ। धन्यवाद।